सब्सक्राइब कीजिए कुक विद Fauzia को और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चिकन ड्रम स्टिक की रेसिपी और ये बहुत ही मज़ेदार बन करके तैयार होगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने दस लेग पीस लिया है और इसे अच्छे से वॉश कर लिया था विनेगर में। अब हमें यहाँ पे इसमें कट्स लगाने हैं, तो इस तरह से हम इस पर कट लगाएंगे। थोड़ा सा हम डीप कट लगाएंगे ताकि जब हम मैरिनेट करें तो मसाला अंदर तक हो जाए। इस तरह से हमें कट लगा लेने हैं। तो सारी पीसेस में हम इसी तरह से कट लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम एक पीस में आपको और भी कट लगा कर दिखा देते हैं। तो इसी तरह से हमें तीन चार कट बस लगाना है, हमें ज़्यादा कट नहीं लगाना है। तो इसी तरह से सारे पीसेस में हम कट लगा लेंगे। अब यहाँ पे कट लग चुका है तो हमें इसे मैरिनेट करना है। तो हम कुछ पाउडर मसाले लेंगे। यहाँ पे वन टीस्पून हमने Kashmiri laal mirch लिया है, वन टीस्पून धनिया powder, one tablespoon cornflour, one teaspoon chicken tandoori masala, three four teaspoon garam masala, half teaspoon red chilli powder, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून काली मिर्च powder, half teaspoon red chilli flakes. अब हम सारे मसाले को यहाँ पे ऐड कर देंगे इसमें। इसके बाद दो टेबल स्पून हम दही ऐड करेंगे, इसको हमने बीट कर लिया है। और वन टेबल स्पून अदरक का पेस्ट और वन टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट हम ऐड करेंगे। One tablespoon lemon juice add करेंगे और अब हमें इसे मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स करने के बाद हम जो है यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा food color. ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। और इसके बाद हम इसे फ्रिज में रख देंगे कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए। अब हमने इसे फ्रिज में से निकाल लिया है छः घंटे बाद, तो हमें इसे फ्राई करना है। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, हम यहाँ पे तीन, दो से तीन टेबल स्पून ऑयल डाल लेंगे और ऑयल से पैन को ग्रीस कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद हम यहाँ पे फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे क्योंकि हमें चिकन को थोड़ा सा टेंडर करना है। तो एक एक करके हम सारी पीसेस इसमें डालेंगे। डालने के बाद हम इसे एक से दो मिनट तक हाई फ्लेम पे ही रहने देंगे। अब यहाँ पे एक से दो मिनट बाद हमने फ्लेम को लो कर दिया है और यहाँ पे लिड लगा देंगे और लिड लगा करके इसे थोड़ा सा कुक होने देंगे पाँच से छः मिनट के लिए। और बीच में हमें चेक भी करते रहना है इसे। तो पाँच से छः मिनट बाद हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं, एक साइड से हो चुका है तो अब हम साइड चेंज करेंगे एक एक करके। और दूसरे साइड से भी हम इसी तरह से इसे पाँच से छः मिनट के लिए लिड लगा करके कुक होने देंगे।
अब यहाँ पे हम इसे चेक कर लेते हैं तो हम देख लेते हैं कि दूसरे साइड से भी ये हो चुका है कि नहीं। तो यहाँ पे ये दूसरे साइड से भी हो चुका है। अब हम यहाँ पे फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर जितना भी वाटर इसमें से रिलीज़ हुआ है उसे हम ड्राई कर लेंगे और चिकन को बीच बीच में पलटते भी रहेंगे ताकि नीचे से जले ना। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं पानी जो है एकदम ड्राई हो चुका है और चिकन ड्रम स्टिक जो है बन करके ऑलमोस्ट रेडी। अगर आप इस स्टेज पे चाहें तो इसे स्मोकी फ्लेवर भी दे सकते हैं, उससे टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। तो अब हम आपको दिखा देते हैं, देखिए कितना अच्छा कलर आया है और बहुत ही अच्छी स्मेल आ रही है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो मज़ेदार से चिकन ड्रम स्टिक बन करके तैयार है। अब आप इसे किसी भी चीज़ के साथ, सैलेड के साथ या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। और अगर आप इसके ऊपर काला नमक और चाट मसाला का स्प्रिंकल कर दें तो वो और भी अच्छा हो जाएगा और चटपटा हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा बन करके तैयार हुआ है और बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे हमने इसे ग्रिल किया है। तो मेरी इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।